नमस्कार फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से एजुकेशनल चैनल में स्वागत है। और आज की वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं पीएचडी कोर्स के ऊपर। पीएचडी कोर्स क्या है, पीएचडी कोर्स करने के लिए क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, फॉर्म कब आते हैं, एडमिशन प्रोसेस क्या होता है, एडमिशन प्रोसेस में जो एग्ज़ाम कंडक्ट कराए जाते हैं उसमें क्या चीज़ें पूछी जाती हैं, फ़ीस कितनी लगती है, कोर्स का ड्यूरेशन कितना होता है। तो ये सब जितने भी क्वेश्चन आपके मन में आते हैं उसका आंसर आज की वीडियो में दिया जाएगा। तो देखिए, पीएचडी का फुल फॉर्म आपका होता है डॉक्टर ऑफ फिलॉसफी। ठीक, अगर आप लोग ये कोर्स करते हैं और आपको ये डिग्री प्राप्त हो जाती है तो आप किसी भी विश्वविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर बन सकते हैं, किसी कॉलेज में आप प्रिंसिपल बन सकते हैं, किसी कॉलेज में आप प्राध्यापक बन सकते हैं यानी प्रोफेसर बन सकते हैं। तो पीएचडी इन चीज़ों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखिए, पीएचडी करने के लिए क्या योग्यता होनी चाहिए, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो आपको बता दें, पीएचडी में एडमिशन के लिए आपके पास होना चाहिए पीजी यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट होना चाहिए। साथ ही आपका जनरल कैटेगरी से आप हैं तो आपका मार्क्स 55% होना चाहिए कम से कम। अगर रिजर्व कैटेगरी से हैं, ओबीसी से हैं आदि से, तो आपका मार्क्स आपका 50% से नीचे नहीं होना चाहिए, मिनिमम 50% होना चाहिए। देखिए, दूसरी चीज़ आपको बताते हैं कि इंडिया में दो टाइप के पीएचडी कोर्सेज चल रहे हैं, एक आपका फुल टाइम, एक आपका पार्ट टाइम। तो फुल टाइम और पार्ट टाइम पीएचडी के दो आपके प्रकार के जो कोर्स हैं वो चल रहे हैं इंडिया में। और डिस्टेंस पीएचडी जो था वो इंडिया में क्लोज कर दिया गया है, डिसकंटिन्यू कर दिया गया है, तो ये भी याद रखिएगा। अब आते हैं फॉर्म और प्रवेश प्रक्रिया के ऊपर। तो देखिए, वर्ष में वर्ष में दो बार दो बार आपके फॉर्म निकलते हैं। कब? एक आपका मई टू जून के बीच में, याद रखिएगा, और एक आपका नवंबर टू दिसंबर के बिटवीन। तो इन महीनों के बीच में आपके मोस्टली जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके फॉर्म आते हैं और फिर जो इच्छुक होते हैं वो विद्यार्थी फॉर्म भरते हैं और एडमिशन लेते हैं। अब देखिए, प्रवेश प्रक्रिया यानी एडमिशन प्रोसेस पे बात कर लेते हैं। एडमिशन प्रोसेस देखिए, जो लोग ओनली पीजी हैं उनकी बात कर दी जाए तो ओनली पीजी हैं तो उनको रिटन टेस्ट आपको देना पड़ता है, लिखित परीक्षा होता है, साथ में आपको इंटरव्यू देना पड़ता है। तो जो लोग ओनली पीजी हैं तो रिटन टेस्ट और इंटरव्यू दोनों कंडक्ट करना होता है। अगर रिटन टेस्ट में आप पास होते हैं तो इंटरव्यू फेस करते हैं और फिर इसके बाद आपको मिलता है एडमिशन पीएचडी में। सेकेंड चीज़, अगर आप लोग पीजी हैं और साथ में आप नेट और आप जेआरएफ जूनियर रिसर्च फेलोशिप अगर ये आप प्राप्त करते हैं सर्टिफिकेट, तो आप लोग क्या होंगे, आप लोग सिर्फ डायरेक्ट इंटरव्यू में बैठेंगे, यानी कि रिटन टेस्ट नहीं देना होता है। मैक्सिमम यूनिवर्सिटी जो होती हैं वो छूट दे देती हैं जो लोग जेआरएफ होते हैं। अब चलते हैं और आगे बातें करते हैं। देखिए, तो ये हो गया आपका प्रवेश प्रक्रिया में रिटन टेस्ट और इंटरव्यू पे बातें। प्रवेश परीक्षा में क्या पूछते हैं, अगला क्वेश्चन है। देखिए, तो सिलेबस के बारे में यहाँ पे कहा गया है। तो सिलेबस में आपका देखिए तो दो एरिया से क्वेश्चन पूछा जाता है, एक आपका रिसर्च मेथोडोलॉजी, दूसरा आपका जो पीजी सब्जेक्ट होता है उससे। तो 50% रिसर्च से क्वेश्चन आते हैं और 50% किससे क्वेश्चन आते हैं, आपके पीजी सब्जेक्ट से। क्योंकि आप लोग पीएचडी करते हैं तो रिसर्च का ही पूरा का पूरा इसमें कार्यक्रम होता है आपके सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। जो लोग आप रिसर्च प्रॉब्लम लेते हैं उसके अकॉर्डिंग आप लोग शोध करते हैं, ठीक। तो ये हो गया आपका 50-50%। अब कितने क्वेश्चन आ जाते हैं, देखिए मोस्टली जो यूनिवर्सिटी होती हैं 100 से 150 क्वेश्चन रखती हैं क्वेश्चन पेपर में, एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन होते हैं आपके रिटन टेस्ट में। ये चीज़ें यहाँ पे हो गई। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, कोर्स फीस और कोर्स अवधि, यानी कि फ़ी कितना लगता है पीएचडी के एडमिशन में और कितना साल का, कितने वर्ष का ये कोर्स होता है। तो देखिए सबसे पहले बताते हैं आपके कोर्स की ड्यूरेशन। तो देखिए थ्री ईयर मिनिमम होती है, मिनिमम थ्री ईयर का आपका ये कोर्स है, इससे पहले आप लोग डिग्री नहीं प्राप्त कर सकते हैं। सेकेंड, फाइव ईयर जो होता है मैक्सिमम टाइम होता है, यानी कि तीन से पाँच वर्ष के बीच में आपको पीएचडी कोर्स कंप्लीट कर लेना होता है, नहीं तो आपका जो कोर्स होता है इसको सस्पेंड कर दिया जाता है। यानी कि आपका एडमिशन देखें तो फिर से अगर आप चाहें तो रिन्यू करा सकते हैं, नहीं तो फिर क्या होता है आप लोग आउट हो जाइए पीएचडी से। अब बात करते हैं कोर्स फीस के ऊपर। तो देखिए आपकी इंडिया में सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, स्टेट यूनिवर्सिटी है, डीम्ड यूनिवर्सिटी है, ठीक है, और प्राइवेट यूनिवर्सिटी है। तो इनके देखा जाए तो अलग-अलग फीसेस हैं, लेकिन गवर्नमेंट के अंतर्गत जो यूनिवर्सिटी आती हैं उनकी फीसों पे यहाँ पे बात होगी। तो मान के चलिए आपके twenty two twenty five thousand के बीच में आपको फीस देनी होती है। गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी अगर आप लोग प्राप्त करते हैं तो बीस से पच्चीस हज़ार प्रतिवर्ष में आपके एडमिशन हो जाएंगे। कहीं कहीं पे सेमेस्टर सिस्टम भी चलता है, तो मान के चलिए बीस पच्चीस हज़ार में आपके टोटल एडमिशन का ये प्रोसेस जो होगा वो पूरा हो जाएगा, आपका एडमिशन हो जाएगा। अब आगे क्वेश्चन पे बात करते हैं, कितना पैसा मिलता है? तो क्या पीएचडी करने में पैसा भी मिलता है? हाँ जी, पीएचडी करने में पैसा मिलता है। देखिए, अगर आप लोग पीजी हैं प्लस आप नेट हैं, ठीक है, और आपका एडमिशन हो जाता है किसी भी यूनिवर्सिटीज़ में, तो क्या होता है, आपको एट थाउजेंड मिनिमम आपको पर मंथ मिल जाते हैं। सेकेंड, अगर आप लोग जेआरएफ है, जूनियर रिसर्च फेलोशिप आप क्रैक किए हैं, तो आपको मिलता है कम से कम twenty five thousand plus per month. कितने साल के लिए? दो साल के लिए। फिर आपको एसआरएफ सीनियर रिसर्च फेलोशिप मिलता है आगे तीन साल के लिए, ठीक है। तो पच्चीस साल, पच्चीस आपका हज़ार से शुरू होता है और एसआरएफ में जब आप पहुंचते हैं तो तीस हज़ार से ऊपर आपको मिल जाता है पर महीने। ये आपके कला वर्ग से जो जुड़े हुए सब्जेक्ट हैं उनके लिए है, सोशल साइंस से जुड़े हुए जो सब्जेक्ट हैं उनके लिए है। अगर देखा जाए विज्ञान वर्ग से जो छात्र हैं उन वो अगर पीएचडी में एडमिशन लेते हैं और वो लोग C S I R NET J R qualify कर चुके हैं तो उनको मान के चलिए थर्टी फाइव थाउजेंड से ऊपर का पर मंथ मिल जाता है दो साल के लिए। उसके बाद एस आर एफ मिलता है तीन साल के लिए, ठीक। तो ये हो गया आपका पैसे। साथ में बातें करते हैं कि कौन से विश्वविद्यालय पीएचडी कोर्स के लिए सबसे बेहतर हैं। तो सबसे बेहतर विश्वविद्यालयों की अगर बात की जाए तो सेंट्रल यूनिवर्सिटी आती है, ठीक है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी आ जाती है, जैसे आपका जेएनयू हो गया, जैसे आपका डीयू हो गया, ठीक है, ऐसी यूनिवर्सिटी आपके सबसे बेहतर मानी जाती हैं। बनारस यूनिवर्सिटी हो गया, ठीक है, बीएचयू हो गया, ये सब यूनिवर्सिटी बेस्ट हैं आपके लिए। साथ ही अगर आप लोग स्टेट यूनिवर्सिटी या डीम्ड यूनिवर्सिटी भी प्राप्त करते हैं तो ये भी बहुत बेहतर होता है। लेकिन सबसे टॉप पे देखा जाए सेंट्रल यूनिवर्सिटी, सेकंड पोजीशन में देखा जाए स्टेट यूनिवर्सिटी, और फिर उसके बाद डीम्ड यूनिवर्सिटी, फिर उसके बाद लास्ट में देखा जाए तो प्राइवेट यूनिवर्सिटी, ठीक है। तो ये आपके बेहतर सर्वश्रेष्ठ विश्वविद्यालय का रैंकिंग देखा जाए तो हो गया। और प्राइवेट यूनिवर्सिटी में अगर आप लोग करते हैं पीएचडी तो वहाँ पे भी आपकी फेलोशिप मिल जाती है, उसमें कोई दिक्कत अड़चन नहीं आता है, ठीक। तो इससे जुड़ा हुआ कोई भी आप क्वेश्चन अगर आपके मन में है तो पूछ सकते हैं, हमारे पास आपके प्रश्न का जवाब तुरंत देने का टाइम है। और जब तक कि नेक्स्ट वीडियो नहीं लाते तब तक के लिए thanks for watching educational channel, और आपका दिन बहुत बहुत शुभ हो।